नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का FREE KI PATHSHALAA में। फ्रेंड्स, ये हमारी दूसरी क्लास है Bihar static GK की, जो कि इम्पोर्टेंट है सत्रहवीं Bihar PCS के लिए, जिसका नोटिफिकेशन आ चुका है और सीटों की संख्या भी काफ़ी ज़्यादा है। सो फ्रेंड्स, इससे पहले एक और क्लास मेरी आई थी इसी टॉपिक पे, तो आप अगर आपने अगर उस वीडियो को नहीं देखा है तो आप उस वीडियो को भी ज़रूर देखिए। और दोस्तों, इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि यही मेरे लिए मोटिवेशन है कि मैं आप लोगों के लिए और भी ज़्यादा वीडियोज़ ले आऊं और जिससे कि ये पूरी जो सीरीज़ है जल्द से जल्द कंप्लीट हो सके। और जो भी मैं सवाल पूछूं उनका आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर आंसर दिया करिए, जिससे कि हम दोनों ही लोग आपस में काफ़ी अच्छे तरीके से कनेक्ट हो सकें, हमारी क्लास ज़्यादा इंटरेक्टिव बन सके। और अगर आपको इस वीडियो की पीडीएफ चाहिए तो फ्रेंड्स, नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक प्रोवाइड किया गया है, आप वहां से उस telegram channel को ज्वाइन कर लीजिए। चलिए दोस्तों, आज की क्लास अब हम शुरू करेंगे। अगर वीडियो आपको अच्छी लगेगी तो और भी ज़्यादा लोगों को शेयर करिएगा, जिससे कि आपके और जो भाई बंधु हैं उनकी भी हेल्प हो सके। तो फ्रेंड्स देखिए, बिहार के आज हम सेंसस के बारे में बात करेंगे, बिहार के जनगणना के बारे में बात करेंगे कि जो बिहार जो राज्य है उसकी कुल जनसंख्या कितनी है, वहाँ का लिटरेसी रेट कितना है, वहाँ का पॉपुलेशन डेंसिटी कितना है, वहाँ का सेक्स रेशियो कितना है। तो चलिए क्लास शुरू करते हैं। तो बिहार की जो टोटल पॉपुलेशन है फ्रेंड्स वो है दस करोड़ इकतालीस लाख के करीब। अगर पुरुष जनसंख्या की बात करें तो फ्रेंड्स वो है पाँच करोड़ बयालीस लाख एंड महिला वोमेन पॉपुलेशन की बात करें तो वो है चार करोड़ अंठानवे लाख। जन घनत्व की बात करें, पॉपुलेशन डेंसिटी की बात करें तो वो है ग्यारह सौ छः प्रति वर्ग किलोमीटर। अर्थात कि अगर टोटल पॉपुलेशन जो है बिहार की उसको हम डिवाइड कर दें बिहार के जो है टोटल एरिया से, तो हमको कितना मिलेगा, ग्यारह सौ छः। तो वही मतलब कि एक वर्ग किलोमीटर में कितने लोग डिस्ट्रीब्यूट होंगे, ग्यारह सौ छः लोग बिहार में। अगर जनसंख्या वृद्धि दर की बात करें तो वो है 25.42% और भारत की कुल जनसं-, जनसंख्या का जो Bihar State का जो पॉपुलेशन है, जो जनसंख्या, वो कितनी है, 8.60%। आगे बात करते हैं दोस्तों लिंग अनुपात की, तो जो सेक्स रेशियो है बिहार की वो कितनी है, नौ सौ अट्ठारह, नाइन हंड्रेड एटीन, और चाइल्ड सेक्स रेशियो है 935।
अब देखिए दोस्तों, आगे बात करते हैं तो यहाँ का लिटरेसी रेट है बिहार का 68.80%, मेल लिटरेसी रेट है 71.2%, फीमेल लिटरेसी रेट है 51.5% और ग्रामीण साक्षरता दर अर्थात कि रूरल लिटरेसी रेट वो है 59.78% और रूरल मेल लिटरेसी रेट है 69.67% और रूरल फीमेल लिटरेसी रेट है 49%। अगर शहरी साक्षरता अर्बन लिटरेसी रेट की बात करें तो वो है 76.86% और जो अर्बन मेल लिटरेसी रेट है वो है 82.56% और अर्बन फीमेल लिटरेसी रेट है 70.49%। चलिए बात करें ग्रामीण जनसंख्या बिहार की कितनी है, टोटल रूरल पॉपुलेशन कितना होगा। जो टोटल पॉपुलेशन है बिहार में वो ज़्यादातर क्या है, ग्रामीण है और वो है 88.71% और अर्बन पॉपुलेशन शहरी जनसंख्या है 11.29%। अब ये इंपॉर्टेंट फैक्ट्स स्टार्ट हो रहे हैं यहाँ से। सबसे अधिक जनसंख्या वाले तीन जिले कौन कौन से हैं, वो है पटना, पूर्वी चंपारण और मुजफ्फरपुर। सबसे कम जनसंख्या वाले तीन जिले कौन कौन से हैं, शेखपुरा, शिवहर और अरवल। सबसे अधिक जनसंख्या घनत्व वाले तीन जिले कौन से हैं, अर्थात कि जो सबसे ज़्यादा जहां वो जिले जहां की पॉपुलेशन डेंसिटी सबसे ज़्यादा वो कौन से, शिवहर, पटना एंड दरभंगा। तो फ्रेंड्स आप उन फैक्ट्स को अच्छे से याद कर लीजिएगा, टॉप तीन तो ज़रूर याद कर लीजिए क्योंकि कभी-कभी क्या होता है कि आ, इनको अरेंज करने के लिए एग्जाम में आ जाता है। चलिए आगे बात करें, सबसे कम जनसंख्या घनत्व वाले तीन जिले कौन से हैं जहां पे सबसे कम पॉपुलेशन डेंसिटी है, वो है कैमूर, जमुई एंड बांका। सबसे अधिक लिंगानुपात वाले तीन जिले यानी कि सबसे ज़्यादा जहां पे सेक्स रेशियो है, अर्थात कि वहाँ पे जो है मेल पॉपुलेशन और फीमेल सॉरी फीमेल पॉपुलेशन और मेल पॉपुलेशन का रेशियो कितना है, तो गोपालगंज 1021, सिवान 988 और सारण 954। सबसे कम लिंगानुपात वाले जिले कौन से हैं तीन, वो है मुंगेर, भागलपुर एंड खगड़िया। तीन जिले सबसे अधिक साक्षरता दर वाले अर्थात कि जहां की लिटरेसी रेट सबसे ज़्यादा है वो है रोहतास, पटना एंड भोजपुर। सबसे कम लिटरेसी रेट साक्षरता दर वाले तीन जिले कौन से हैं, तो सबसे कम है पूर्णिया में, उससे ज़्यादा है सीतामढ़ी और उससे ज़्यादा कहाँ पे है, कटिहार। चलिए फ्रेंड्स आप कमेंट सेक्शन बताइए कटिहार से जो स्टेट सॉरी डिस्ट्रिक्ट है उससे कौन कौन से स्टेट का बॉर्डर लगता है। सबसे अधिक पुरुष साक्षरता वाले जिला कौन सा है, मतलब कि मतलब हुआ कि मेल लिटरेसी रेट वाला, तो वो है रोहतास। सबसे कम पुरुष साक्षरता दर वाला पूर्णिया जिला है और सबसे अधिक महिला साक्षरता दर वाला जिला भी रोहतास ही है। तब देखिए यहाँ पे रोहतास जो है सबसे ज़्यादा मेल लिटरेसी रेट के लिए भी है और फीमेल लिटरेसी रेट के लिए भी है।
सबसे कम महिला साक्षरता वाला जिला कौन सा है? सहरसा। अब दोस्तों हम कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स के बारे में बात करेंगे बिहार की, तो वो है कि पटना के फतुआ के पास गंगा से मिलने वाली नदी कौन सी है? वो है पुनपुन। भारत में जूट के उत्पादन में बिहार का कौन सा स्थान है? तीसरा स्थान है। तो फ्रेंड्स आप बताइए कि वो कौन सा स्टेट है जो कि पहले स्थान पे आता है जूट प्रोडक्शन में। त्रिवेणी नहर का उद्गम कहाँ से होता है? गंडक नदी से होता है। कैमूर पठार जो है, जो कैमूर जो प्लेट्यू है वो किस लिए फेमस है? वो है चूना पत्थर, जो कि लाइम स्टोन है। अनुपम झील बिहार के कैमूर जिले में स्थित है। बिहार का सबसे बड़ा जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, वन्य जीव अभ्यारण्य, वो कौन सा है? कैमूर वन्य जीव वन्य जीव अभ्यारण्य। बिहार की सोमेश्वर पर्वत श्रृंखला का निर्माण निर्माण कब हुआ था? पैलिस्टोसीन काल में। चलिए आगे बात करें, जो छोटा नागपुर प्लेट्यू है वहाँ का जो फॉरेस्ट है वो किस टाइप का फॉरेस्ट है? वो है डिसीडियस फॉरेस्ट या फिर पर्णपाती फॉरेस्ट जंगल। गौतम बुद्ध वन्य जीव अभ्यारण्य कहाँ पे स्थित है? बिहार के गया जिले में स्थित है। कहाँ पे स्थित, कहाँ पे सिचुएटेड है फ्रेंड्स? कहाँ पे? गया में। याद रखिएगा क्योंकि गौतम बुद्ध का भी नाम आ रहा है तो ये एक इम्पॉर्टेंट फैक्ट हो जाता है। बिहार में तो बिहार में टोटल जिले कितने हैं? थर्टी एट हैं। और बिहार का जो इम्पॉर्टेंट जो क्रॉप है वो कौन कौन से हैं? चावल है, गेहूं है और मक्का है। अब फ्रेंड्स हम बात करेंगे कि वो कौन सा मिनरल है जिसमें कि बिहार का मोनोपोली है, मतलब कि सबसे ज़्यादा वहाँ पे होता, तो वो है पायराइट में। गंडक, घाघरा, सरयू भी कहते हैं, और सोन नदियाँ गंगा से कहाँ कहाँ पे मिलती हैं? तो पहलेजा पटना में, रिविलगंज में और विगवारा के पास। ये तीनों नदियाँ कहाँ पे? पटना मिलती है। अर्थात ये हुआ कि गंडक कहाँ पे मिलती है? पहलेजा में, घाघरा कहाँ पे मिलती है? रिविलगंज में, और सोन नदी मिलती है विगवारा पटना के पास। 22 मार्च 1912 को जारी एक उद्घोषणा द्वारा बंगाल से अलग करके उड़ीसा और बिहार नाम से नया राज्य बनाया गया था। सर चार्ल्स स्टुअर्ट बेले को इस राज्य का पहला लेफ्टिनेंट गवर्नर नियुक्त किया गया था। तो दोस्तों ये इंपॉर्टेंट फैक्ट हो गया, कौन? सर चार्ल्स स्टुअर्ट की पहले लेफ्टिनेंट गवर्नर बिहार कौन थे? तो वो थे सर चार्ल्स स्टुअर्ट बेले। संयुक्त बिहार और उड़ीसा राज्य में विधायी प्राधिकार मतलब कि लेजिस्लेटिव अथॉरिटी इनको कब दी गई थी? बिहार और उड़ीसा का जो संयुक्त जो राज्य था तो वो कब दी गई थी? 1913 में। 29 दिसंबर 1920 को बिहार और उड़ीसा राज्य में गवर्नर शासन के अधीन एक प्रांत बना।
देखिए फ्रेंड्स, ये जो फैक्ट है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्ट है। कौन सा? श्री सत्येंद्र प्रसन्ना को राज्य का पहला भारतीय गवर्नर नियुक्त किया गया था। तो अगर क्वेश्चन आ जाए कि पहला इंडियन गवर्नर कौन था Bihar State का, तो वो थे श्री श्री सत्येंद्र प्रसन्ना। चलिए आगे बात करें, विधान परिषद लेजिस्लेटिव काउंसिल का निर्माण कब हुआ यहाँ पे बिहार में? मार्च 1920 में, और उसी वर्ष पूरा भी हो गया था। सर जेम्स डेविड सिफ्टन जो थे ये बिहार और उड़ीसा राज्य के जो संयुक्त जो स्टेट था ये दोनों, इसके अंतिम गवर्नर थे। फ्रेंड्स आप कमेंट सेक्शन में बताएं कि बिहार को बंगाल से कब अलग किया गया था। भारत सरकार अधिनियम 1935 के प्रावधानों के अनुसार बिहार विधानसभा के चुनाव कब हुए थे? 22 से 29 जनवरी 1937 में हुए थे। 22 जुलाई 1937 को डॉक्टर श्री कृष्ण सिन्हा के नेतृत्व में पहली सरकार बनाई गई थी। और पहला सत्र कब हुआ था? 22 जुलाई 1937 को। 31 अक्टूबर उन्नीस सौ उनतालीस को तत्कालीन मुख्यमंत्री श्री कृष्ण सिन्हा जो यही थे, उन्होंने अपना इस्तीफा दे दिया था और उसके बाद जो बिहार का जो विधानसभा था उसको भंग कर दिया गया था। अब फ्रेंड्स हम बात करेंगे बिहार के इतिहास के बारे में। सो बिहार एक अनूठा राज्य है जो समृद्ध इतिहास से संपन्न है। यह रामायण से महत्वपूर्ण पौराणिक घटनाओं और कहानियों का केंद्र रहा है। कौन? बिहार। यह यहाँ पे बौद्ध धर्म, जैन धर्म के लिए भी काफ़ी फेमस रहा है। ये बिहार ही था जहाँ पे सबसे पहला लोकतंत्र आया था। ये बिहार ही था जहाँ पहला सच्चा साम्राज्य, मौर्य साम्राज्य, पूरे उपमहाद्वीप उपमहाद्वीप का पर ये जो मौर्य साम्राज्य था ये क्या करता था? राज करता था। ये जो बिहार है ये कहाँ पे स्थित है? सॉरी, जो बिहार की जो राजधानी जो पटना है वो कहाँ पे स्थित है? गंगा नदी के किनारे स्थित है। और ये जो है बिहार की राजधानी है। और ये जो राज्य की जो वर्तमान जो भौगोलिक सीमा है, ज्योग्राफिकल बॉर्डर है, बंगाल से विभाजन के बाद और बाद में 2000 सन 2000 में झारखंड से अलग होने के बाद बनाई गई। कौन? बिहार। सो फ्रेंड्स आज के लेक्चर में बस इतना ही। इसके बाद हम डिस्कस करेंगे बिहार का प्राचीन इतिहास। सो चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें और कमेंट सेक्शन में दिए गए लिंक से telegram channel को भी ज्वाइन कर लें, जिससे कि आपको इन लेक्चर्स की पीडीएफ मिल जाए। So friends, thank you and stay tuned.